गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सेकेंड यूनिट आव्यूह प्रारंभ करने जा रहे हैं। तो बच्चे देखें कि आव्यूह किसे कहते हैं। आव्यूह संख्याओं एवं फलनों का एक आयताग्राम, आयताकार क्रम विन्यास है। इसमें संख्या और फलन को आव्यूह के अवयव या प्रविष्टियाँ कहते हैं। इसे हम अंग्रेजी वर्णमाला के कैपिटल अक्षरों से व्यक्त करते हैं। तो जैसे capital A, capital B, capital C, ये आव्यूह हैं। इनके अवयव जो हैं माइनस टू फाइव, ये एक पहली रो में है। दूसरी रो में कितने अवयव, कौन कौन से अवयव हैं? जीरो और वर्गमूल फाइव। तीसरी रो में कौन से अवयव हैं? थ्री एंड सिक्स। तो सब आव्यूह ए में कितनी रो है? एक, दो, तीन। इसी प्रकार हम देखते हैं कि बी में कितनी रो है? एक, दो, तीन। और कॉलम कितने हैं बी में? एक, दो, तीन। तो बी में तीन पंक्तियां और तीन स्तंभ हैं। ए में तीन पंक्तियां और दो स्तंभ हैं। सी में दो पंक्तियां और तीन स्तंभ हैं। तो तीनों में अंतर देख लें। अब हम देखते हैं आव्यूह की कोटि, ऑर्डर ऑफ अ मैट्रिक्स। तो यदि एम पंक्तियां और एन स्तंभ हो आव्यूह में, तो उसकी कोटि क्या कहलाएगी? एम बाय एन। यानी पहला एम जो, जो होता है वो नंबर ऑफ रोज होता है या पंक्तियां होती हैं, और एन किसको व्यक्त करता है? कॉलम्स को। तो अब हमने यहाँ पर ये मैट्रिक्स दिए हुए हैं एक, इसमें तीन पंक्तियां दिख रही हैं और कॉलम कितने दिख रहे हैं? दो। तो इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा? Three by two. B में देखेंगे तीन पंक्तियां हैं और तीन कॉलम हैं, तो इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा? Three by three. पहले नंबर पे जो संख्या लिखते हैं वो नंबर ऑफ रोज या पंक्तियों की संख्या है, और दूसरी जो संख्या लिखते हैं वो नंबर ऑफ कॉलम्स होता है। तीसरा देखते हैं सी का ऑर्डर, इसमें नंबर ऑफ रो दो है और नंबर ऑफ कॉलम तीन है। तो ध्यान रखना पहले नंबर पर जो संख्या लिखी गई है वो नंबर ऑफ दो हो, नंबर ऑफ पंक्ति होगी, और तीसरे नंबर, दूसरे नंबर पर जो संख्या लिखते हैं वो नंबर ऑफ कॉलम्स होते हैं। अब हमने यहाँ पर इस डायग्राम को देखो, इससे स्पष्ट दिख रहा है कि इस कॉलम में चार कॉलम है। ठीक है, दिख रहा है क्लियर? एक, दो, तीन, चार। और नंबर ऑफ रोज कितनी दिख रही हैं? दो। तो इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा? टू बाई फोर, यानी टू नंबर ऑफ रोज और फोर नंबर ऑफ कॉलम। दूसरा एक और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ नंबर ऑफ कॉलम चार दिख रहे हैं और नंबर ऑफ रोज तीन दिख रही हैं, तो इसका डायमेंशन या ऑर्डर क्या हो जाएगा? Three by four.
आव्यूह के प्रकार, कॉलम मैट्रिक्स, स्तंभ आव्यूह, जिसमें एक ही कॉलम हो, तो यानी ऑर्डर फोर बाई वन, यानी नंबर ऑफ कॉलम्स कितने, एक है, तो इसको हम स्तंभ आव्यूह कहेंगे। पंक्ति आव्यूह, जिसमें नंबर ऑफ रो वन हो, तो उसको हम पंक्ति आव्यूह या रो मैट्रिक्स कहते हैं। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया है, इसमें वन बाई फोर यानी वन यानी नंबर ऑफ रो एक है। वर्ग आव्यूह, जिसमें पंक्तियों की संख्या और स्तंभों की संख्या बराबर हो, यानी एम बराबर एन, यानी number of rows and number column बराबर हो। यहाँ देखेंगे रो भी तीन है और कॉलम भी तीन है, यह वर्ग आव्यूह है। विकर्ण आव्यूह, डायगोनल मैट्रिक्स। डायगोनल मैट्रिक्स में हम एक स्क्वायर मैट्रिक्स लेते हैं, यानी जिसमें नंबर ऑफ रो और कॉलम बराबर होते हैं, और हम देखते हैं कि यहाँ पर डायगोनल में कौन कौन से एलिमेंट है, minus one point one, two and three, और बाकी सारे एलिमेंट जो हैं जीरो होते हैं। तो यह विकर्ण आव्यूह कहलाता है, डायगोनल मैट्रिक्स। अदिश आव्यूह, जिसमें डायगोनल के एलिमेंट्स समान हो, यहाँ पर देखें डायगोनल में root three, root three, root three समान है और बाकी एलिमेंट सभी जीरो हैं, तो यह अदिश आव्यूह कहलाएगा। तत्समक आव्यूह, हम देखते हैं कि डायगोनल में यदि एक है और बाकी सभी एलिमेंट जो है जीरो हैं, तो ऐसे मैट्रिक्स को हम तत्समक आव्यूह कहते हैं। Thank you.